कि साथियों कि आज मैं आप सभी को एक और बात याद दिलाना चाहता हूं कि 20 साल हो रहे हैं हर तरह की खटी मिठी बातें याद आना बहुत स्वाभाविक है आज दुनिया वाइबरन गुजरात की सफलता देख रही है लेकिन भाइबरन गुजरात का आयोजन ऐसे माहूल में किया गया जब तब की केंद्र सरकार भी गुजरात के विकास को लेकर बेरुखी दिखाती थी मैंने हमेशा ही कहा है कि गुजरात के विकास से देश का विकास लेकिन उस समय केंद्र सरकार चलाने वाले गुजरात के विकास को भी राजनीती से जोड़ कर देखते थे केंद्र सरकार के मंत्री तब वाइबरन गुजरात समीट में आने से मनाद कर दिया करते थे व्यक्ति गद्रुप से तो मुझे बताते रहें ने ने हम जुरूर आएंगे तो ताने पीछे से ढंडा चलता था वो ना कर देते थे सहयोग तो दूर की बाद वो रोड़े अटकाने में लगे रहते थे विदेशी इन्वेस्टर्स को धमकाया जाता था कि गुजरात मत जाओ इतना डराने के बाद भी विदेशी इन्वेस्टर्स गुजरात आए जबकि यहां गुजरात में उन्हें कोई स्पेशल इंसेंटिव नहीं दिया जाता था वो यहां आते थे क्योंकि उन्हें यहां good governance, fair governance, policy driven governance, equal system of growth और transparent सरकार का अनुभाव रोजमरा की जिन्दगी में आता था आप तल्पना कर सकते हैं जब वाइप्रेंट गुजरात की शुरुवात की गई थी तब गुजरात में बड़े बड़े होटल भी नहीं थे जहां पर इतने सारे विदेश्टी मेहमारों को रुकवाय जा सके जब सारे सरकारी गेस्ट हाउस भी भर जाते थे तो हमारे सामने सवाल होता था कि अब बाकी लोग कहां टेहरेंगे ऐसी स्थिति में बिजनेस हाउस ने को मैंने कहा भाई जरा आपके कोई गेस्ट हाउस गए रहे तो वह भी छोड़ दीजिए ताकि उनके काम आ जाए कि उनकी गेस्ट हाउस में महमानों को रुकने का इंद्याम किया गया कुछ लोगों को बड़ोदा भी ठहराना पड़ा साथियों मुझे आध है तू थाउजन नाइन में जब वाइब्रन गुजरात का आयोजन किया गया तब पूरी दुनिया में मंदी का माहूल था मंदी कि चपेंट में दुनिया थी और सबने मुझे बताया हमारे अपसर में मुझे बता रहे थे कि साभी इस बार वाइब्रन गुजरात सब्कीत कर दीजिए यह फ्लॉप हो जाएगा कोई नहीं आएगा लेकिन मैंने उस समय भी कहा जी नहीं यह रुकेगा नहीं यह होगा अगर विफल हुआ तो आलो चना होगी और क्या होगा लेकिन आदत थुटनी नहीं चाहिए और तब भी वाइब्रेंट गुजरात समीट ने पूरा विश्व मंदिश के दौर में था लेकिन दोहजार नौ के वाइब्रेंट समीट में सफलता का एक और नया ध्या जुड़ गया साथ्यों वाइब्रेंट गुजरात की सफलता इसकी विकांस यांत्रा से भी समझी जा सकती है पार्टिसिपेंट्स और डेलिगेट्स इस समीट में हिस्सा लेने के लिए आना शुरू हुए है कि दोहजार तीन में इस समीट में सिर्फ गिंती भर देशों का पार्टिसिपेशन था आज एक सो पैंटीस देश इसमें पार्टिसिपेट करते हैं दोहजार तीन में इस समीट की शुरूआत में तीस के आसपास एक्जिबिटर्स आये थे अब दोहजार से अधीक एक्जिबिटर्स इस समीट में आते हैं